Good morning student, class 11th maths. हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 15 statistics और आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे 15.2 एक्सरसाइज का question number 7। Question number 7 आपके पास गिवन है, find the mean and variance for the following frequency distributions. मतलब हमें सबसे पहले मीन फाइंड करना है एंड then variance. Clear? तो हमारे पास क्लासेस गिवन है, it means class interval क्या गिवन है, 0 to 30, 30 to 60, 60 to 90, 90 to 120, 120 to 150, 150 to 180 and 180 to 210। Clear हो गया। अब फ्रीक्वेंसी क्या गिवन है, फ्रीक्वेंसी है 2, 3, 5, 10, 3, 5, 2। ये फ्रीक्वेंसीज गिवन है, राइट। अब हमें सबसे पहले मीन फाइंड करना है, राइट। तो हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन बनाने के लिए टेबल डिराइव करनी पड़ेगी, right. Let us make the table of the given data and append other columns after calculations. देखिए क्लासेस गिवन है हमारे पास 0 to 30, 30 to 60, 60 to 90, 90 to 120, 120 to 150, 150 to 180, 180 to 210। Clear? ये लिख लिया। फ्रीक्वेंसी ऑलरेडी गिवन थी, हमने एज it is लिख दी, राइट। अब फ्रीक्वेंसी को हमें क्या करना है, प्लस करना है, क्योंकि आगे जहाँ भी हमारे फॉर्मूले यूज़ होंगे या तो सिग्मा एफ या एन एज it is आपको यूज़ होगा तो प्लस करना पड़ेगा। देखिए 2 प्लस 3 5, 5 प्लस 5 10, 10 प्लस 10 20, 20 प्लस 3 23, 23 प्लस 5 28, 28 प्लस 2 30। तो यहाँ पे हमने एन इक्वल्स टू कितना लिखा, 30। अब हमें क्या चाहिए, मिड वैल्यू, मतलब मिड पॉइंट किसका, क्लास इंटरवल का, राइट। तो देखो 0 और 30 को प्लस करा, कितना आया, 30, डिवाइडेड बाय 2 कितना आया, 15, राइट। तो देखिए यहाँ 15 लिखा है। फिर है 30 टू नाइन सिक्सटी कितना हो गया, प्लस करा तो 90 डिवाइडेड बाय 2 कितना आ रहा है, 45, 45 आ रहा है डिवाइड करने पे, तो ये देखिए 45 आ गया, राइट। फिर 60 टू 90 कितना आ रहा है, 150, 60 और 90 को प्लस करेंगे तो 150 डिवाइडेड बाय 2 कितना आ रहा है, 75। तो आप देख रहे हैं कि इन दोनों में डिफरेंस 30 का, इन दोनों में 30 का। एक और देख लेते हैं, 90 और 120 कितना आ रहा है, 210 डिवाइडेड बाय 2, वन जा जीरो फाइव, मतलब ये आ रहा है। फिर कितने का डिफरेंस है, 30 का, मतलब ये जो मिड पॉइंट निकले हैं वो कैसे निकले, 30 30 के डिफरेंस पे, 30 30 के। तो हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, राइट।
डायरेक्ट लिख देंगे। तो ये देखिए fifteen, forty five, seventy five और वन ज़ीरो फाइव का कैलकुलेशन तो मैंने आपको करके बताया है। यहाँ हो गया वन थर्टी फाइव, फिर तीस ऐड करा one sixty five, again thirty add करा वन नाइन्टी फाइव। अब मीन निकालने के लिए आपको क्या क्या चाहिए, एक एक्स कॉलम चाहिए और एक एफ। तो हम क्या करेंगे, एफ एक्स एक नया कॉलम बनाएंगे, ठीक है। नया कॉलम बनाएंगे तो देखिए टू और फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करा, कितना आया थर्टी। फिर थ्री इंटू फोर्टी फाइव कितना हो जाएगा one thirty five. Five into seventy five कितना आएगा three seventy five. Ten into one zero five तो कितना आएगा one zero five zero, clear. Three into one thirty five कितना आ जाएगा four zero five. Five into में वन सिक्सटी फाइव कितना आ जाएगा एट टू फाइव। टू इंटू में वन नाइन्टी फाइव कितना आ जाएगा थ्री नाइन्टी, क्लियर। ये आ गया। अब इन सभी को हमें क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करके लिख दिया। देखिए फाइव और फाइव कितना हो गया टेन, फाइव फिफ्टीन ट्वेंटी, ट्वेंटी का ज़ीरो यहाँ लिख देती हूँ, टू कैरी, टू और थ्री फाइव, फाइव और थ्री एट, एट और सेवन फिफ्टीन, फिफ्टीन और फाइव ट्वेंटी, ट्वेंटी और zero twenty, two twenty two और नाइन, ट्वेंटी टू और नाइन थर्टी वन, मतलब वन और थ्री कैरी, थ्री कैरी तो थ्री और वन फोर, फोर और थ्री सेवन, सेवन और ज़ीरो सेवन, सेवन और फोर इलेवन, इलेवन और एट नाइनटीन, नाइनटीन और थ्री ट्वेल्व, नाइनटीन और थ्री ट्वेंटी टू, ये टू और कैरी टू, तो कैरी टू यहाँ लगा और टू और वन कितना हो गया थ्री, तो फाइनली इसका टोटल कितना आया थ्री टू वन ज़ीरो। ये क्या मिल गया सिग्मा एफ एक्स, मतलब इन सभी का टोटल, राइट। अब आगे के कॉलम्स हम मीन फाइंड करने के बाद ही फाइंड कर सकते हैं, राइट। तो देखिए सबसे पहले हम mean, mean sigma x bar equals to sigma F x, F x upon में एन, ऐसा भी लिख सकते हैं, राइट। एफ एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी है three two one zero, three two one zero upon में थर्टी, राइट। एन के प्लस पे क्या रखा थर्टी, देखो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, थ्री वन जा थ्री, तो यहाँ पे भी थ्री वन जा थ्री, टू से डिवाइड नहीं जा रहा, it mean zero लगाया वन ट्वेंटी वन, मतलब थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो कितना आया मीन वन जीरो सेवन, finally मिल गया वन जीरो सेवन। अब आगे की टेबल हम क्या करेंगे, इसी से कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो आगे की टेबल में देखो एक्स माइनस एक्स बार, मतलब हर एक्स में से हम क्या करेंगे, एक्स बार को माइनस करेंगे। एक्स बार मतलब वन जीरो सेवन को माइनस करेंगे, राइट। तो एक्स क्या है ये, और यहाँ लिखेंगे, राइट। देखो fifteen minus fifteen minus one zero seven कितना आया, माइनस का ninety two. Forty five minus one zero seven minus का sixty two, seventy five minus one zero seven minus का thirty two, one zero five minus one zero seven minus का two, one thirty five minus one zero seven plus का twenty eight, one sixty five minus one zero seven plus का fifty eight, one ninety five minus one zero seven plus का एटी एट। ये क्या मिल गया हमें, एक्स माइनस एक्स बार की क्या मिल गई, टेबल मिल गई, राइट। अब हम क्या करेंगे, इस टेबल का स्क्वायर कर देंगे, राइट। नाइन्टी टू का whole square minus ninety two into minus ninety two, तो माइनस माइनस प्लस मल्टीप्लाई करा तो कितना आया, eight four six four, right. मतलब स्क्वायर करते जाना है, तो नाइन्टी टू का स्क्वायर हो गया eight four six four, sixty two का स्क्वायर हो गया three eight double four, minus thirty two का स्क्वायर हो गया one zero two four, two का स्क्वायर हो गया फोर, ट्वेंटी एट का स्क्वायर हो गया सेवन एटी फोर, फिफ्टी एट का स्क्वायर हो गया थ्री थ्री सिक्स फोर और एटी एट का स्क्वायर हो गया डबल सेवन डबल फोर। मतलब इन सभी का क्या करा हमने, मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब इन्हीं का मल्टीप्लाई इन्हीं के साथ, क्योंकि स्क्वायर फाइंड करना था। अब ये हो गया होल स्क्वायर का कॉलम और ये क्या है आपका एफ। तो एफ का मल्टीप्लाई इस कॉलम में कर देंगे तो बन जाएगा F in bracket x minus x bar का होल स्क्वायर, राइट। तो हमें किस किस का मल्टीप्लाई करना है, देखिए टू का मल्टीप्लाई करा हमने एट फोर सिक्स फोर में, कितना आया one six nine two eight. Three का मल्टीप्लाई करा थ्री एट डबल फोर में, कितना आया double one five three two. फिर फाइव का मल्टीप्लाई करा हमने वन जीरो टू फोर में, कितना आया फाइव वन टू जीरो, राइट। फिर टेन का मल्टीप्लाई हमने करा फोर में, कितना आया फोर्टी। फिर थ्री का मल्टीप्लाई हमने करा सेवन एटी फोर में, कितना आया two three five two. Five का मल्टीप्लाई करा हमने डबल थ्री सिक्स फोर में, करके देख लेते हैं डबल थ्री सिक्स फोर, तो सिक्सटीन एट ट्वेंटी आ रहा है, यानी फाइव का मल्टीप्लाई फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी टू कैरी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और two thirty two three carry, five three ज़ा फिफ्टीन और थ्री एटीन वन कैरी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, तो देखिए सिक्सटीन एट टू ज़ीरो आ रहा है, मतलब यहाँ पे करेक्ट हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं मल्टीप्लाई का। तो देखिए मल्टीप्लाई करने पे आ गया one six eight two zero. फिर टू का मल्टीप्लाई करा हमने डबल सेवन डबल फोर में, तो आ गया one five four double eight.
राइट। मल्टीप्लाई करने पे नया कॉलम बन गया फाइनली। अब इस कॉलम का हमें क्या फाइंड करना है, सम। तो देखिए हमने प्लस करा one six nine two eight plus double one five three two plus five one two zero plus four zero plus two three five two plus one six eight two zero plus one five four double eight. इन सभी को प्लस करने पे हमारे पास वैल्यू कितनी आई, six eight two eight zero, ये वैल्यू आ गई, राइट हमारे पास, क्लियर। अब देखिए मीन तक तो हमने फाइंड कर लिया था, नाउ वेरिएंस। अब हम क्या फाइंड करेंगे, वेरिएंस। तो वेरिएंस के लिए फॉर्मूला क्या होता है, sigma square sigma F X minus X bar का whole square divided by N या सिग्मा एफ जो भी है। तो इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है, six eight two eight zero divided by thirty, ये है, मतलब हम ये वैल्यू पुटअप कर देंगे। तो यहाँ देख लेते हैं, देखिए six eight two eight zero divided by thirty, thirty से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, यहाँ मल्टीप्लाई करा, थ्री टू जा सिक्स, अगेन थ्री टू जा सिक्स, टू कैरी, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन कैरी, थ्री सिक्स जा एटीन, कितना आया टू टू सेवन सिक्स, दिख रहा है। मतलब हमारा वेरिएंस यहाँ पे कितना मिल गया, टू टू सेवन सिक्स फाइनल। मतलब मीन मिल गया वन जीरो सेवन, वेरिएंस मिल गया सिग्मा स्क्वायर जो कि है टू टू सेवन सिक्स। तो फाइनली हम आंसर के रूप में इसको लिख देंगे, therefore mean equals to one zero seven and variance equals to two two seven six. और ये दोनों क्या हो गए हमारे लिए आंसर्स। Thank you.